So welcome guys, in today's video we gonna continue our hostel booking project और आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे एडमिन पैनल के लॉगिन पेज। सो ये मेरा एडमिन पैनल है और अभी इसमें कोई भी डायरेक्टरी मैंने क्रिएट नहीं करी, कोई भी इसमें मेरा फाइल क्रिएट नहीं है। वी एस कोड ओपन करेंगे अपना और एडमिन फोल्डर के अंदर एक पेज बनाएंगे index dot P H P. Okay, so basic P H P का सिंटेक्स लिख लेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल और बेसिक एच टी एम एल का सिंटेक्स लिख लेंगे। अब हम Tailwind CSS की लिंक लगाएंगे इसमें, तो सबसे पहले जाते हैं Tailwind C S S, Tailwind C S S के बाद इंस्टॉलेशन, और इंस्टॉलेशन में जाने के बाद play C D N, and in play C D N you have to copy this script link. So copy करने के बाद सिंपल अपने हेड टैग के नीचे पेस्ट कर देंगे और अब हमारी Tailwind CSS इस वाले पेज पे वर्क करने लग जाएगी। सो, अब मैं जाऊंगा, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, चैट जीपीटी का भी आप यूज़ कर सकते हैं या फिर आप कोई भी Tailwind की कंपोनेंट लाइब्रेरी का इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें यूज़ करने के लिए। तो मैं सिंपल Tailwind CSS component नाम की एक वेबसाइट है, मैं इस पर जाऊंगा, ये रहा, और वेरी सिंपल मैं बस इससे एक लॉगिन पेज उठा लूँगा, ये वाली नहीं नीचे वाली, Tailwind कंपोनेंट्स डॉट कॉम, और मैं सिंपल यहाँ पर एक सर्च मारूंगा login form, login form. So basically इस पर ऑलमोस्ट आपको सभी तरीके के लॉगिन फॉर्म मिल जाएंगे। सो आपको जो अच्छा लगे आप वो वाला इससे पिकअप कर सकते हैं, हैं? तो मैं ये वाला सिंपल सा एक लॉगिन पेज ले लेता हूँ, सिंपल ऐप। मैं यहाँ पर गया, सिंपल यहाँ पर आपको शो कोड करके भी आप कोड ले सकते हैं, डाउनलोड करके भी आप कोड ले सकते हैं, लेकिन मैं सिंपल यहाँ पर कॉपी करूँगा और कॉपी करने के बाद अपने बॉडी के अंदर पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। पेस्ट करने के बाद लेट्स सी, और ये मेरा लॉगिन पेज आ गया, एडमिन का लॉगिन पेज ये मेरा आ गया, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, एक बैकएंड में जाऊँगा, मैं गया एसेट में backend dot P H P, backend dot P H P में आने के बाद अब जैसे आप देख सकते हैं ये जो लॉगिन था ये मेरा यूज़र लॉगिन था, है ना। तो ज़्यादा कुछ करने की हमको ज़रूरत नहीं, हम सिंपली इसी चीज़ को कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद इसके नीचे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद जहाँ पे हमने लॉगिन लिखा है हम यहाँ पे लिख देंगे एडमिन हाइफन लॉगिन। सो अब हमने क्या करा, इसके बटन का जो नेम था वो हमने चेंज कर दिया। जैसे ए पी आई में पाथ चेंज हो जाता है, ऐसे हमने इसका नेम चेंज कर दिया। अब जो हमारा एडमिन में index dot P H P है, हम क्या करेंगे कि जब कोई बंदा आए, जब एडमिन आए, वो इसमें ईमेल और पासवर्ड पुट करे, तो जो ये वाला बटन है, जो हमारा ये सबमिट बटन है, जो हमारा सबमिट बटन है, ये वाला लॉगिन बटन मीन्स, तो हम इसको एक सबसे पहले तो टाइप देंगे। तो इसका टाइप ऑलरेडी सबमिट है, हम इसको देंगे नेम, और नेम हम इसको क्या देंगे, हम इसको नेम देंगे एडमिन हाइफन लॉगिन। सो जब भी एडमिन हाइफन लॉगिन वाला बटन क्लिक होगा तो हमारा ये वाला सेक्शन वाला कोड एग्जीक्यूट होगा, ठीक। अब ईमेल और पासवर्ड तो चाहिए ही, तो जो ईमेल है उसमें नेम ईमेल ऑलरेडी गिवन है, ये रहा, और नेम पासवर्ड भी ऑलरेडी गिवन है, ये रहा। और जो सिमिलरली हमारी बैकएंड में भी है, email dollar pass email and dollar pass password. Similarly अब ये जो यहाँ पर टेबल का नाम यूज़र है, इसकी जगह हम लिख देंगे एडमिन और हम एक डाटाबेस बना लेंगे एडमिन का। तो यहाँ पर हमने रूम्स और यूज़र पहले बना रखे हैं। एक न्यू टेबल बनाएँगे जो होगी हमारी एडमिन के नाम से। और ये मैंने यहाँ डाला ऊपर एडमिन। आप सबसे पहले ले लेंगे एडमिन की आईडी, जो कि हमारी ऑटो इंक्रीमेंट होगी। ऑटो इंक्रीमेंट मतलब कि आपने एक एडमिन की आईडी डाली तो उसको आईडी वन मिल गई, नेक्स्ट आया उसको दो मिल गई, थर्ड आया उसको थ्री मिल गई, ऐसे। और एडमिन का नेम, एडमिन का ईमेल, एडमिन का पासवर्ड। और अगर आपको इसमें और रो बढ़ानी है तो आप ऊपर से ऐड रो पे आप कुछ भी क्लिक कर सकते हैं, जितनी भी आपको रो एक्स्ट्रा चाहिए हो। और एक स्टेटस और एक डेट और एक टाइम, तो ये चीज़ मैंने इसमें कर दी है। और नेम आप वेर कैर लेंगे, ईमेल भी आप वेर कैर लेंगे, पासवर्ड आपको varchar, status varchar, date आप इसमें डेट छोड़ देंगे, टाइम में आप इसमें टाइम छोड़ देंगे, ऐसे टाइम, ठीक है। अब इसमें आपको लेंथ देनी होती है, आईडी में आपने इंट लिया है और वो ऑटो इंक्रीमेंट है तो उसकी लेंथ देने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। ई नेम में आप थर्टी थर्टी, पासवर्ड को आप थर्टी टू कर सकते हैं इन फ्यूचर अगर आप उसको इंक्रिप्ट करना चाहें तो। स्टेटस में आप टू रख सकते हैं, जीरो और वन पर वर्क करेगा ये। और डेट में आप डिफ़ॉल्ट में जाने के लिए टाइम करंट टाइम स्टैम्प, तो क्या होगा, जो भी आपकी नई रो ऐड होगी तो इसका करंट टाइम, मतलब जिस टाइम वो रो ऐड होगी आपके डाटाबेस में, वो उसका डेट और टाइम स्टोर कर लेगा। तो सेव कर देंगे और ये हमारी एडमिन की टेबल बन चुकी है। अब सिमिलरली मैं क्या करूँगा, ब्राउज़र पे गया और मैं इसमें एक इंसर्ट डालूंगा, मतलब मैं इसमें थोड़ा डाटा डाल दूंगा, एक डमी डाटा। तो मैं डमी डाटा में मैंने यहाँ पे डाल दिया Vidhan और ईमेल में डाल दिया Vidhan at the rate Gmail dot com और password one two three four, status मैंने इसका वन कर दिया और मैंने कर दिया गो। तो गो करते ही ये मेरी डाटाबेस में एक एंट्री फिल हो चुकी है गो में। और अब मैं क्या करूँगा, मैं लॉगिन करूँगा। तो ये मेरा एडमिन लॉगिन है। सो एडमिन लॉगिन के लिए सिमिलरली इसमें सब कुछ है, क्वेरी रन कर देगा। आपने प्रीवियस वीडियो में देखा होगा जब हमने यूज़र लॉगिन का बनाया था, मतलब यूज़र लॉगिन बनाया था, तो उसमें ये सारी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन करी थी, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। और जब ये फैच हो जाए तो एक सेशन एक्टिवेट करें which is A I D, means admin I D and password. और ये इसको रीडायरेक्ट भी कहाँ करें, dot dot slash admin dashboard and admin index. और एक पेज मैं इसमें बना लेता हूँ डैशबोर्ड का, dashboard dot P H P के नाम से, जो मेरा डैशबोर्ड पर मुझे रीडायरेक्ट करे। और मैं यहाँ पर कुछ नहीं, पी एच पी में लिख दूंगा सिंपल से कि जब भी कोई इस पेज पे आए इको कर दे क्या, एडमिन पेज, सिंपल, ठीक है। और ये मैं गया इंडेक्स पे और यहाँ पर मेरा सब कुछ सेट है, बस इंडेक्स डॉट पी एच पी पे आने के बाद जो आपका फॉर्म टैग है उस फॉर्म टैग में आपको एक्शन देना पड़ेगा जो कि बहुत ही नेसेसरी है। जैसे ये रहा मेरा फॉर्म टैग लाइन नंबर 41 पे, मैं यहाँ पर दूंगा एक्शन कि जब भी मेरा ये पेज सबमिट हो या जब भी मेरा ये फॉर्म सबमिट हो तो ये कहाँ जाए, ये फॉर्म सबमिट होने पर जाए मेरा back end dot P H P पे। तो वो कैसे जाएगा, तो मैं जाऊँगा डबल डॉट स्लैश, तो क्योंकि हमारा index dot P H P admin folder में है तो पहले एडमिन फोल्डर से हम बाहर निकलेंगे और बाहर निकलने के बाद हम जाएंगे एसेट फोल्डर में, और एसेट फोल्डर में जाने के बाद जाए वो back end dot P H P पर, back end dot P H P पर, ऐसे। और इसका जो हम मेथड यूज़ करेंगे, मेथड यूज़ करेंगे हम पोस्ट मेथड, ठीक है। तो हम पोस्ट मेथड यूज़ करेंगे ऐसे। और अब एक बार हम इसको ट्राई करेंगे गए, ये रहा हमारा एडमिन, इसको एक बार रिफ्रेश कीजिए। यहाँ पे मैंने अपनी ईमेल आईडी डाली Vidhan at the rate Gmail dot com and password is one two three four, then special login. So जब मैं इस पर लॉगिन कर रहा हूँ तो मुझको dashboard dot P H P पे मुझे रीडायरेक्ट कर दे रहा है, but the issue is that कि ये कह रहा है कि वो नॉट फाउंड है, dashboard dot P H P is not found. So अब देखते हैं ऐसा क्यों कह रहा है ये। तो हमने थोड़ी स्पेलिंग की इशू कर दी है, हमने इस वाले पेज पे जो हमने पेज बनाया वो बी ए ओ आर डी कर दिया, जबकि बी ओ ए आर डी होना था डैशबोर्ड। और इसको मैं हिट करूँगा और मैं फिर से बैक गया, मैंने फिर से लॉगिन करा और इस बार एडमिन पेज यहाँ पर लिखा आ गया। तो ऐसे करके मैं अपना लॉगिन पेज बना सकता हूँ एडमिन में बेसिकली। सो नेक्स्ट वीडियो में हम इसके डैशबोर्ड को डिज़ाइन करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आप इसकी प्रीवियस वीडियो को देख सकते हैं आसानी से।